एक नया ब्लॉगर जब भी भी अपना एक नया blog बनाता है और उसके बाद उसको उस पर Adsense अप्रूवल मिल जाता है तो उसके दिमाग में कहीं ना कहीं ये क्वेश्चन ज़रूर आता है कि भाई अगर मुझे Adsense से दिन का एक डॉलर कमाना है तो मुझे कितना traffic चाहिएगा, अगर मुझे महीने में सौ डॉलर का थ्रेशोल्ड कंप्लीट करना है, सौ डॉलर अर्न करने हैं, तो मुझे अपनी वेबसाइट पर कितना traffic रहेगा। क्योंकि अगर आपके दिमाग में ये चीज़ क्लियर हो जाती है कि भाई इतना काम करने पर मुझे इतनी अर्निंग होगी, तो लोग उस चीज़ के लिए मेहनत ज़्यादा करते हैं। तो आज की इस वीडियो में आपको यही बताने वाला हूं कि अगर आपका Adsense पे अप्रूवल मिल चुका है, आपका नया blog है, और ये क्वेश्चन मुझसे बहुत ज़्यादा पूछा जाता है Instagram पे, टेलीग्राम चैनल पे, फेसबुक ग्रुप पे कि कितना टाइम लगेगा हमें, कितना traffic चाहिए हमें एक डॉलर या सौ डॉलर अर्न करने के लिए। तो इस वीडियो में मैं आपको प्रैक्टिकली पॉइंट कुछ बताने वाला हूं जिससे आपका माइंड क्लियर होगा और एक क्लियर आइडिया आपको मिल जाएगा कि Adsense से आपको एक डॉलर कमाने के लिए, डेली एक डॉलर कमाने के लिए कितना traffic चाहिए। तो वीडियो एंड तक देखिएगा। उससे पहले बात कर लेते हैं वीडियो पे बेस्ट कमेंट का। लास्ट वीडियो पे जो बेस्ट कमेंट था वो था प्रवीण कुमार सिरवी भाई का। तो भाई आपको मिलती है हमारी अथॉरिटी ब्लॉगिंग वाली premium e book for absolutely free of cost. So guys, अगर आपको भी ये अथॉरिटी ब्लॉगिंग जिससे आप ten thousand dollar per month की अर्निंग वाला blog बना सकते हो, अगर आपको ये फ्री ऑफ कॉस्ट चाहिए तो करना क्या है, इस वीडियो को लाइक करना है, वीडियो को शेयर करना है एंड वीडियो पे कमेंट करना है।
और शेयर ठोक दीजिए। संख्या पांच हजार क्रॉस हो जाए महाकाल के आशीर्वाद से एकदम जो है लाइक और शेयर बनता है महाकाल के आशीर्वाद से। ठोकी दबा के लाइक और शेयर।
और जो भी बेस्ट कमेंट होगा उसे मैं नेक्स्ट वीडियो में अनाउंस करूंगा एंड आपको मिल जाएगी ये premium e book for absolutely free of cost. So Praveen भाई आपको मुझे मैसेज करना है यहाँ पर Instagram पे, डिस्क्रिप्शन में लिंक, आपको ई बुक मिल जाएगी। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो गाइज यहाँ पर मैंने यहाँ पर कुछ अलग अलग Adsense अकाउंट के, कुछ गूगल के, कुछ मेरे ही Adsense अकाउंट के मैंने यहाँ पर स्क्रीनशॉट लेके रखे हुए हैं। तो इनसे मैं आपको क्लियर करने की कोशिश करूंगा। यार देखो, जब भी, भी कोई पूछता है कि भाई हंड्रेड डॉलर के लिए कितना traffic चाहिए या एक डॉलर अर्निंग के लिए कितना traffic चाहिए, तो गाइज इसका कोई फिक्स्ड आंसर नहीं है। अब इसका फिक्स्ड आंसर क्यों नहीं है? क्योंकि ये चीज़ें बहुत सारे फैक्टर्स पे मैटर करती हैं। वो सारे फैक्टर वीडियो के एंड में बताऊंगा। अगर आप वो सारे फैक्टर जान लोगे तो ट्रस्ट मी आप एक डॉलर के महीने के यहाँ पर पाँच सौ छः सौ डॉलर भी निकाल पाओगे, क्योंकि वही फैक्टर हैं जो लोगों को पता नहीं है। तो यहाँ पे मैंने कुछ Adsense के कुछ गूगल से डाउनलोड करें, कुछ मेरे Adsense अकाउंट है, मैंने यहाँ पर उनका स्क्रीनशॉट लेके रखा हुआ है, ठीक है। यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ। तो गाइज यहाँ पर अगर बात करें एक डॉलर अर्निंग के लिए कितना traffic चाहिए, तो यहाँ पर अलग अलग फैक्टर पे डिपेंड करता है। जैसे ये एक Adsense का स्क्रीनशॉट है, ये मैंने लेके रखा हुआ है। अब इसमें अगर आप देखो तो एक दिन के पेज व्यूज आ रहे हैं एक सौ अट्ठारह, ठीक है, एक सौ अट्ठारह। तो मान के चलो इस वेबसाइट पे एक दिन का traffic होगा, यहाँ से आप दो सौ मान के चलो, क्योंकि कभी-कभी पेज व्यूज जितना traffic आता है उतने पेज व्यूज काउंट नहीं होते, क्योंकि कहीं पे ऐड शो होती है, कहीं पे ऐड शो नहीं होती, ठीक है। तो यहाँ पे मान के चलो इस वेबसाइट पे हम अप्रॉक्स लेके चल रहे हैं ताकि आपको क्लियर आइडिया हो जाए। मान के चलो इस वेबसाइट पर एक दिन का डेढ़ सौ से लेके 200 का traffic है और यहाँ पर क्लिक्स इसको आए हैं एक सौ अट्ठारह पेज व्यूज में से नौ बंदों ने इस पर क्लिक करा है और इसको CPC मिला है जीरो का। अब यहाँ पर इसको CPC बिल्कुल जीरो मिला है, इसका पेज सीटीआर इतना है और पेज RPM इतना है, तो इसको अर्निंग कितनी हुई है 0.01 डॉलर, क्योंकि यहाँ पर CPC जीरो है। अगर CPC यहाँ पे वन होता, टू होता तो भी इसको यहाँ पर थोड़ी बहुत अर्निंग हो जाती। तो गाइज अगर मैं बात करूं मेनली, अगर डायरेक्टली आप देखोगे जितना भी आपके blog पर traffic आ रहा है वो तो मैटर करता ही है, प्लस आपकी वेबसाइट पर कितने पेज व्यूज आ रहे हैं, आपके Adsense अकाउंट में कितने क्लिक्स आ रहे हैं, CPC क्या मिल रहा है, पेज सीटीआर क्या है और पेज RPM क्या है, ये पांच चीजें ये पांच चीजें बहुत ज्यादा मैटर करती हैं जो डिसाइड करती हैं आपकी पर डे की अर्निंग कितनी होगी। जैसे ये एक स्क्रीनशॉट मैंने लिया था, अब अगर एक और मैं स्क्रीनशॉट आपको दिखाऊं तो यहां पर देखो इस बंदे का महीने, इस बंदे का डेली traffic था डेढ़ सौ से दो सौ, उसमें भी इसको कितनी अर्निंग हुई 0.01। और वहीं अगर इस स्क्रीनशॉट की मैं बात करूं, देखो इस वेबसाइट पे पेज व्यूज कितने हैं 21, तो मान के चलो दिन का यहाँ पे 50-60 traffic होगा। 50-60 traffic में भी एक क्लिक आया, सीटीआर चार परसेंट, CPC मिला इसका 0.02 का। तो यहाँ पर अगर देखो यहाँ पर इसके 40-50 traffic है एक दिन का और यहाँ पर 200 traffic है, तो यहाँ पर 40-50 traffic वाले की अर्निंग ज़्यादा हो रही है इससे। ये क्यों हो रहा है? क्योंकि यहाँ पर CPC मिला है इसको और सीटीआर यहाँ पर आप देखो, और इस वाले में क्या था, इस वाले में CPC जीरो था, तो जितने CPC है उसको अगर आप क्लिक से मल्टीप्लाई कर दोगे तो यहाँ पे आपकी एक दिन की अर्निंग आ जाएगी और सीटीआर भी डिपेंड करता है। वहीं अगर यहाँ पर देखो सीटीआर इस वाले में था सात परसेंट, इस वाले में सिर्फ था चार परसेंट, तो वहीं अगर इसकी जगह आठ परसेंट होता है, यहाँ पे इक्कीस में से दो क्लिक मिलते तो इसकी अर्निंग हो जाती 0.02 को अगर आप दो से मल्टीप्लाई करोगे 0.04 डॉलर, ठीक है। और पेज RPM भी देखो इसको 0.91 मिला है और यहाँ पर इसको 0.07, तो ये सारी चीजें मैटर करती हैं। उसके बाद अगर मैं आपको एक और चीज दिखाऊं, अगला स्क्रीनशॉट यहां पर देखो, यहां पे पेज व्यूज कितने हैं 270, तो मान के चलो दिन का traffic होगा तीन सौ, तीन सौ, साढ़े तीन सौ, और यहां पर क्लिक्स कितने आए हैं 28। और यहां पर सबसे बढ़िया बात क्या हुई है जिसकी वजह से यहां पर अगर आप देखो तो यहां पर भी ऑलमोस्ट इतना ही traffic था, यहां पर देखो ऑलमोस्ट 200 के आसपास traffic था, इसमें ऑलमोस्ट 300 traffic है। और यहां पर अगर आप देखोगे 200 traffic में एक डॉलर क्या आधा डॉलर भी अर्निंग नहीं हुई है, और यहां पर 300 के traffic में ऑलमोस्ट 300 के traffic में ऑलमोस्ट 6 डॉलर की एक दिन की अर्निंग हुई है। वो क्यों हुई है? क्योंकि यहाँ पर सीटीआर देखो, सीटीआर 10% है, वो भी अच्छा है। उसके बाद सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज CPC, इसको बहुत ही अमेजिंग मिला है। 0.21 का CPC मिला है, पेज RPM बहुत तगड़ा मिला है जो कि 21.74 डॉलर का है। तो अगर हम मल्टीप्लाई करें 21 0.21 को 28 से तो समथिंग 6 डॉलर की अर्निंग यहाँ पे। अब ये इतना हाई CPC कैसे मिला, इतना हाई पेज RPM कैसे मिला, वो फैक्टर मैं आपको वीडियो में बताने वाला हूं। और इसके ऊपर चैनल पे भी एक डेडिकेटेड वीडियो है कि Adsense का CPC कैसे बढ़ाएं, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। ये वाली वीडियो है, जाके चैनल पे देख लेना, ऊपर आई बटन पे भी है। उसके बाद अगर मैं आपको एक और दिखाऊं तो यहां पर देखो, यहां पर कितना traffic था, 300, ठीक है, दिन का 300 traffic में इतना CPC, इतना RPM, अर्निंग हुई 6 डॉलर की। और यहाँ पर हम देखें 500 के आसपास traffic है, 500 साढ़े पाँच सौ। और यहाँ पर देखो CPC मिला 0.46 का, पेज RPM भी काफ़ी अच्छा है। अब यहाँ पर अगर हम देखें तो CPC यहाँ पे 0.21 का मिला, यहाँ पे 0.46 का मिला, लेकिन फिर भी अर्निंग ऑलमोस्ट सेम है। यहाँ पे 6 डॉलर है और यहाँ पे ऑलमोस्ट सात डॉलर है। तो ये क्यों हुआ? क्योंकि यहाँ पे CTR देखो, इस वाले में CTR था 10%, पेज RPM था 21, और यहाँ पर अगर हम देखें, यहाँ पर आप देखो CTR है, पेज CTR 3%, सिर्फ 3%, क्योंकि क्लिक्स कम हुए हैं। तो जितने कम क्लिक्स होंगे उतनी अर्निंग कम होगी। और CPC ज़्यादा मिला है, पेज RPM कम है। तो आप देख रहे हो डिफरेंस आपको माइंड में क्लियर हो रहा होगा कि ऐसा कोई फिक्स नहीं है कि 500 traffic चाहिए। ऑन एन एवरेज बात करें तो हो सकता है आपके 200 दिन के 200 traffic में भी आपका एक डॉलर हो जाए, हो सकता है दिन के आपके 500 traffic हो उसमें आपका एक डॉलर हो, क्योंकि डिपेंड करता है CPC आपको क्या मिल रहा है, पेज CTR आपको क्या मिल रहा है, कितने क्लिक्स मिल रहे हैं, कितने पेज RPM मिल रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें मैटर करती हैं। अगर आपका CPC काफ़ी हाई है, आपका पेज RPM हाई है, आपके क्लिक्स ज़्यादा मिल रहे हैं, आपको पेज व्यूज ज़्यादा मिल रहे हैं, तो डेफिनेटली अर्निंग होगी। वहीं अगर मान लो यहाँ पर दिन का सिर्फ 100 traffic है और यहाँ पर CPC एक डॉलर का मिल जाता है, तो यहाँ पर देखो सिर्फ 100 के traffic में ही एक डॉलर की अर्निंग हुई। वहीं अगर अब मैं आपको इसका दिखाऊं तो यहाँ पर देखो एक और स्क्रीनशॉट, यहाँ पर 189 यानी ऑलमोस्ट 200 के आसपास traffic, 0.03 का CPC, इतना CTR। और यहाँ पर देखो यहाँ पर यहाँ पर आधा डॉलर भी अर्निंग नहीं हुई है। वहीं अगर मैं आपको यहाँ पर दिखाऊं तो यहाँ पर ऑलमोस्ट 300 डॉलर में यहाँ पर 6 डॉलर बन रहे हैं। तो ये इतने ज़्यादा CPC क्यों मिला है और यहाँ पे CPC कम क्यों मिल रहा है, तो ये कुछ फैक्टर्स हैं। अब बात करते हैं उन फैक्टर्स की जिनकी वजह से CPC हाई होता है, पेज RPM हाई होता है। ऑलरेडी इस पर एक वीडियो भी है चैनल पे, जाके देख लेना CPC कैसे बढ़ाना है, पेज CTR कैसे बढ़ाना है। फिर भी मैं आपको फैक्टर्स बता देता हूँ। तो सबसे पहले फैक्टर की अगर हम बात करें तो सबसे पहला फैक्टर है कीवर्ड बिडिंग इन एडवर्ड या फिर कीवर्ड क्या CPC क्या है। अब गाइस क्या होता है, कीवर्ड का CPC डिसाइड होता है कि किस टाइप के कीवर्ड पे ऐड चल रही है। जैसे आपको पता होगा मेक मनी ऑनलाइन है, ब्लॉगिंग निश है, इंश्योरेंस है, हेल्थ निश है, इन निश में ऐड बहुत ज़्यादा चलती हैं। तो क्या होता है, जिस निश में ऐड ज़्यादा चलती है उन कीवर्ड का CPC काफ़ी ज़्यादा हाई होता है। अब गाइस सोच के देखो, जो ये जॉब वेबसाइट है, शायरी वेबसाइट है या फिर मूवी वेबसाइट है, इन पे ऐड कोई क्या चलाएगा, और यहाँ पर इन पे कन्वर्जन भी बहुत कम होता है और सस्ती ऐड चलती हैं, तो जितनी ज़्यादा सस्ती ऐड चलेंगी उतना सस्ता आपको CPC मिलेगा, यानी कि एक कीवर्ड पे क्लिक होने का, एक ऐड पे क्लिक होने का प्राइस। अब वहीं अगर देखो इंश्योरेंस, तो एक इंश्योरेंस हेल्थ हो गया आपका, मेक मनी ऑनलाइन, यहाँ पे महंगी महंगी ऐड चलती हैं, इसलिए आपको वहाँ पर CPC ज़्यादा मिलता है। तो अगर आपको यहाँ पर दिखेगा जिन कीवर्ड पर, जिन Adsense अकाउंट में यहाँ पर आपको CPC और पेज RPM हाई मिल रहा है, इसका एक रीज़न ये भी है कि वो ऐसे निश पे काम कर रहे हैं जो कि हाई CPC वाले निश है, जैसे कि मेक मनी हो गया, हेल्थ हो गया, इंश्योरेंस हो गया, ऑटोमोबाइल हो गया, और भी बहुत सारे निश हैं। अगर आपको बेस्ट Adsense निश की लिस्ट जाननी है तो उसके ऊपर भी वीडियो है, ये वाली वीडियो जाके चैनल पे देख सकते हो। तो सबसे पहला फैक्टर हो गया कि कीवर्ड, किस टाइप के निश पे आप काम कर रहे हो। अगर आप जॉब, वेबसाइट, मूवी, शायरी, कोट, इन पे काम कर रहे हो तो आपको CPC कम मिलेगा। Make money online, blogging, insurance, automobile, इन पे काम कर रहे हो तो आपको CPC ज़्यादा मिलेगा, ठीक है। दूसरे फैक्टर की बात करते हैं traffic डेमोग्राफिक, यानी कि आपको कौन सी कंट्री से traffic आ रहा है। सो गाइज अगर देखो जो इंडिया है, अगर आप इंडिया का, अगर आपका blog इंडिया में टारगेटेड है, इंडिया से traffic आ रहा है, तो आपको CPC यहाँ पर कम मिलेगा, क्योंकि वहाँ पर जो है एड सस्ती चलती हैं as compare to other country. अब जो डेवलप कंट्री है, टायर वन कंट्री है, जैसे ऑस्ट्रेलिया हो गया, यूके हो गया, यूएस हो गया, कनाडा हो गया, जर्मनी, ऑस्ट्रेलिया, इनमें क्या है, इनमें एड बहुत महंगी चलती हैं, डॉलर्स में चलती हैं। सो अगर आपका traffic इंडिया से आ रहा है, पाकिस्तान से आ रहा है, बांग्लादेश से आ रहा है, यानी कि जो सस्ती वो है जिनमें एड सस्ती चलती हैं, तो उस हिसाब से आपको यहाँ पर सस्ता CPC मिलेगा, सस्ता RPM मिलेगा। बट वहीं अगर आपको यहाँ पर एक डॉलर का अर्निंग हो रही है, एक डॉलर का CPC मिल रहा है, इक्कीस बीस डॉलर का पेज RPM मिल रहा है, जैसा कि इन वेबसाइट में आपको देखने को मिल रहा है ना, zero point four six, zero, fourteen dollar का RPM, या फिर इसमें अगर आप देखो इक्कीस डॉलर का RPM, zero point two one का CPC। तो अगर बाहर की टायर वन कंट्री से traffic आ रहा है तो एक डॉलर दो डॉलर तक का CPC भी मैंने देखा हुआ है, जहां पर आपको एक क्लिक का एक डॉलर मिलता है। तो कीवर्ड बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट करते हैं कि किस कीवर्ड पे ऐड चल रही है, उसके बाद कंट्री इंपॉर्टेंट करती है कि कौन सी कंट्री से traffic आ रहा है। अगर बाहर की कंट्री से traffic आ रहा है तो देखा होगा जो यूएस यूके वाली कंट्रीज होती हैं टायर वन वाली, उनमें आपको कम traffic में ज़्यादा अर्निंग होती है और वहाँ पे कन्वर्जन वहाँ पे कन्वर्जन भी अच्छा मिलता है। अगर हम नेक्स्ट पॉइंट की बात करें तो डिफरेंट CPC, वो मैंने आपको बता ही दिया, अलग-अलग कंट्री में अलग-अलग कीवर्ड के हिसाब से अलग-अलग CPC मिलता है। नेक्स्ट फैक्टर की अगर बात करें Adsense CTR. So guys Adsense CTR को बताने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपको Affiliate Marketing सीखनी है डिटेल में तो हमारा 10 दिन का फ्री Affiliate Marketing Course है। डिस्क्रिप्शन में इस पेज का लिंक दे दिया, आपको करना क्या है, ईमेल डालनी है, नाम डालना है और इनरोल करना है। आपको 10 दिन तक बिल्कुल स्क्रैच से एडवांस तक Affiliate Marketing सिखाई जाएगी।
डेली आपको एक लेसन मिलेगा। यहाँ पे मैंने अर्निंग प्रूफ भी दे रखे हैं, जाके इस पेज को आप जाके चेकआउट कर सकते हो। फ्री Affiliate Marketing Course है फ्रॉम बिगनर टू एडवांस। तो Adsense ctr की हम बात करते हैं, जैसा कि मैंने बताया Adsense ctr पे भी फर्क पड़ता है। जैसे यहाँ पर देखो पेज ctr 3% का है तो यहाँ पर सिर्फ 15 क्लिक आए। वहीं अगर मान लो पेज ctr यहाँ पे 6% होता तो ये डबल हो जाता, इसका 15 के क्लिक हो जाते हैं यहाँ पर 30, और अगर हम 30 को 0.46 से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पर अर्निंग ऑलमोस्ट डबल हो जाती। यहाँ पर अगर आपको 30 क्लिक होते Adsense ctr 6% होता तो यहाँ पर ऑलमोस्ट बारह डॉलर होती एक दिन की अर्निंग। वहीं यहाँ पर देखो जहाँ पर ctr यहाँ पर 5% है और 11 क्लिक्स आए, यहाँ पर 10% ctr होता, 22 क्लिक होते तो यहाँ पर हो सकता है इसकी डबल अर्निंग होती है। तो ctr भी मैटर करता है कि आपके Adsense में कितना ctr आ रहा है, और जनरली ctr 10% से कम रहे, 10-12% तो आपका सही है। अगर आपका 15% से ज़्यादा ctr जा रहा है तो मेक श्योर आपके Adsense अकाउंट पे डिसेबल होने का रिस्क है। अगर इसके ऊपर डेडिकेटेड वीडियो चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करो। और गाइज अथॉरिटी ब्लॉगिंग बुक चाहिए तो आपको वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना है। जो भी बेस्ट कमेंट होगा उसको नेक्स्ट वीडियो में मैं फीचर करूंगा एंड उनको मिलेगी authority blogging e book for free. अगला यहाँ पर है Adsense का पेज RPM। जैसा कि मैंने आपको बताया पेज RPM जितना ज़्यादा होगा उतना ज़्यादा, क्योंकि Adsense पे अगर हम बात करें मेन आपको क्लिक्स के पैसे मिलते हैं, उसके बाद RPM के इंप्रेशन के पैसे मिलते हैं। तो यहाँ पर RPM भी आपका बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है। जितना ज़्यादा RPM होगा उतना चांसेस आपको ज़्यादा अर्निंग होगी पर डे की। और यहाँ पर traffic सोर्स, ये भी एक फैक्टर है जिससे आपका CPC, आपका ctr मैटर करता है। तो मैंने अपना एक्सपीरियंस में बताऊं, अगर आपका ऑर्गेनिक traffic ज़्यादा आ रहा है तो आपको CPC ज़्यादा अच्छा मिलता है as compare to social direct traffic. और अगर ctr की मैं बात करूं, अगर आपको सोशल मीडिया से सी, traffic अच्छा आ रहा है तो आपको वहां पर ctr हाई देखने को मिलता है। सो गाइज ये कुछ फैक्टर्स थे, ये कुछ पॉइंट थे जिससे मैंने आपको बताया कि अगर आपको एक दिन में एक डॉलर अर्निंग करनी है Adsense से तो traffic का कोई मतलब फिक्स अमाउंट नहीं है। अगर आपको 100 traffic आ रहा है उसमें आपको CPC अच्छा मिल रहा है तो 100 traffic में भी आप दिन का एक डॉलर अर्न कर सकते हो। आपको 1000 traffic आ रहा है उसमें CPC अच्छा नहीं मिल रहा, ctr अच्छा नहीं मिल रहा, पेज RPM अच्छा नहीं मिल रहा, तो उसमें भी आप एक डॉलर अर्न नहीं कर पाओगे। तो अब आपको कम traffic में ज़्यादा अर्निंग करनी है तो आपको क्या करना है, ये जो सारे फैक्टर बताए इन सारे फैक्टर को आपको टारगेट करना है। क्या करना है, आपको ऐसे कीवर्ड पे काम करना है जिन पे CPC हाई मिले, आपको ऐसी कंट्री को टारगेट करना है जिनमें CPC आपको हाई मिले, और उसके बाद Adsense ctr आपको हाई रखना है, पेज RPM traffic आपको ऑर्गेनिक आए। तो ये सारे फैक्टर को फॉलो करोगे तो कम traffic में भी आप एक डॉलर की अर्निंग कर सकते हो। तो मैंने आपको प्रैक्टिकली विद प्रूफ बताया। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, Instagram पे फॉलो करना मत भूलना लेटेस्ट अपडेट के लिए। और मैं मिलता हूं आपसे एक और नई एक्साइटिंग वीडियो में। तब तक के लिए good bye, take care, have fun.